मेरे मन में बसो श्री राम। जपू आठों पहर तेरा नाम, जपू आठों पहर तेरा नाम, मेरे मन में बसो श्री राम, मेरे मन में बसो श्री राम। देखिए बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं की गणित का अध्याय तीन चैप्टर थ्री दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म की प्रश्नावली तीन दशमलव पाँच आज हम हल करने वाले हैं। इसका आज हम प्रश्न क्रमांक एक का चौथा सवाल आज हम हल करेंगे। तो प्रश्न क्रमांक एक यहाँ पर यह कह रहा है कि आपको नीचे कुछ समीकरण युग्म दिए गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको दो समीकरण दिए गए हैं। पहला समीकरण आपका यहाँ पर लिखा हुआ है एक्स ऋण तीन बार ऋण सात बराबर जीरो, और दूसरा समीकरण आपका लिखा हुआ है तीन एक्स ऋण तीन वाई ऋण पंद्रह बराबर जीरो। इस समीकरण में सबसे पहले आपको यह ज्ञात करना है कि क्या इस समीकरण का हल कौन सा है, क्या इसका अद्वितीय हल है या इसका कोई हल नहीं है या इसके अनेक हल है। आपको तीनों के तीनों ज्ञात करना है, क्या इसका अद्वितीय हल है या इसका कोई हल नहीं है या इसके अनेक हल है। और अगर अद्वितीय हल की कंडीशन आती है तो इस सवाल को आपको हल करना है वज्र गुणन विधि के माध्यम से। कौन सी विधि के माध्यम से? वज्र गुणन विधि के माध्यम से हल करना है। सवाल बहुत आसान है, इसके लिए यहां पर हम डालेंगे हल। हल डाल करके यहां पर हम लिखेंगे दिया है। यहां पर क्या लिखेंगे हम? यहां पर हम लिखेंगे दिया है। सवाल में क्या दिया आपको यहां पर? सवाल में यहां पर आपको समीकरण दिया है, दिया है समीकरण। पहला समीकरण क्या दिया है? एक्स ऋण तीन बार ऋण सात बराबर जीरो। उतार देंगे इसको, एक्स ऋण तीन बार ऋण सात बराबर जीरो। इसको हम समीकरण एक नाम देंगे। दूसरा समीकरण आपको दिया है तीन एक्स ऋण तीन बार ऋण पंद्रह बराबर जीरो। इसको भी लिख लेंगे तीन एक्स ऋण तीन बार ऋण पंद्रह बराबर जीरो। इसको समीकरण दो नाम देंगे बच्चों। ये हो गया आपका समीकरण एक और ये हो गया यहां पर आपका समीकरण दो। ठीक है, अब समीकरण एक और दो की हम तुलना करेंगे, है ना। तो यहां पर हम लिखेंगे समीकरण, समीकरण एक व दो की तुलना। समीकरण एक और दो की तुलना किससे करेंगे? व्यापक समीकरण। व्यापक समीकरण होता है आपका ए वन एक्स, व्यापक समीकरण होता है आपका ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर जीरो, और होता है आपका ए टू एक्स धन बी टू बाय धन सी टू बराबर जीरो। ये होता है यहाँ पर आपका व्यापक समीकरण। ये वाला समीकरण और ये वाला समीकरण आपका व्यापक समीकरण है। इन समीकरणों से हम इन दोनों समीकरणों की तुलना करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर x में किसका गुणा हुआ है, यहाँ पर x का गुणांक ए वन है और यहाँ पर x में किसी का गुणा नहीं हो, मतलब जिसमें किसी का गुणा नहीं होता उसमें एक का गुणा होता है। तो यहाँ पर x में एक का गुणा हुआ है, तो यहाँ पर x का गुणांक ए वन है और यहाँ पर x का गुणांक एक है, तो ए वन का मान आ जाएगा एक। तो लिख लेंगे यहाँ पर हम, जहाँ ए वन का मान आ गया एक, यहाँ पर बाय का गुणांक बी वन है और जहां बाय का गुणांक ऋण तीन है, तो यहाँ है बी वन, जहां है ऋण तीन, मतलब बी वन का मान है ऋण का तीन। तो यहाँ लिख लेंगे बी वन बराबर ऋण का तीन, जहां पर है सी वन और जहां पर है ऋण का सात, मतलब सी वन का मान है ऋण का सात, तो सी वन का मान हो गया ऋण का सात। इसी प्रकार जहां पर x का गुणांक ए टू है और जहां पर x का गुणांक तीन है, मतलब ए टू का मान आ गया आपका तीन। जहां बाय का गुणांक बी टू है और जहां बाय का गुणांक ऋण तीन है, मतलब बी टू का मान आ गया ऋण का तीन। जहां सी टू है और जहां ऋण का पंद्रह है, मतलब सी टू का मान आ गया ऋण का पंद्रह। आप देख सकते हो सी टू का मान कितना आ गया, सी टू का मान आ गया आपका यहाँ पर ऋण का पंद्रह। इस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हो पूरे मान हमने यहाँ पर निकाल चुके हैं। अब सिंपल हम कुछ नहीं करेंगे, अब यहाँ पर हम तीनों मान निकाल लेंगे। ए वन बटे ए टू का मान निकाल लेंगे, बी वन बटे बी टू का मान निकाल लेंगे और सी वन बटे सी टू का मान भी निकाल लेंगे। ठीक, तो चलिए मान निकालते हैं। ए वन बटे ए टू का मान, ए वन का मान कितना है बच्चों, ए वन का मान है एक और ए टू का मान है तीन। तो यहाँ पर मान रख देंगे, ए वन का मान हो गया एक बटे ए टू का मान हो गया तीन। अब बी वन बटे बी टू का मान निकाल लेंगे, बी वन का मान है ऋण तीन और बी टू का मान भी है ऋण तीन। तो बी वन का मान रख दिए ऋण का तीन और बी टू का मान रख दिए ऋण का तीन। ऋण तीन से ऋण तीन कट गया, यहाँ पर आपका एक बचा। अब सी वन बटे सी टू का मान निकाल लेंगे, सी वन का मान है ऋण सात और सी टू का मान है ऋण का पंद्रह। तो सी वन का मान रख दिए ऋण सात बटे सी टू का मान हो गया ऋण का पंद्रह। ऋण से ऋण कट गया, कितना बचा यहाँ पर आपका सात बटे पंद्रह। तो आप देख सकते हो यहाँ पर साफ साफ यहाँ पर आपको दृष्टिगोचर होता है, यहाँ पर आपको साफ साफ पता चलता है बच्चों, यहाँ पर आपको साफ साफ क्या पता चलता है कि ए वन बटे ए टू का मान एक बटे तीन आया, बी वन बटे बी टू का मान एक आया और सी वन बटे सी टू का मान सात बटे पंद्रह आया। ये तीनों मान आपके अलग अलग आए। कैसे आए आपके? अलग अलग आए, मतलब ए वन बटे ए टू का मान और बी वन बटे बी टू का मान और सी वन बटे सी टू का मान, तीनों मान बराबर नहीं है, बराबर नहीं है। ये तीनों के तीनों मान ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और सी वन बटे सी टू, ये तीनों मान बराबर नहीं है, क्योंकि इसका मान एक बटे तीन, इसका मान एक, इसका मान सात बटे पंद्रह। और जब कभी भी ऐसी कंडीशन बनती है कि ए वन बटे ए टू का मान और बी वन बटे बी टू का मान और सी वन बटे सी टू का मान बराबर नहीं होता, तो उस स्थिति में हमेशा याद रखना है आपको कि जब कभी भी ए वन बटे ए टू का मान, बी वन बटे बी टू का मान और सी वन बटे सी टू का मान अलग अलग आता है, बराबर नहीं होता है, तो समीकरण युग्म का अद्वितीय हल होता है।
कौन सा हल होता है? अद्वितीय हल होता है। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे अतः समीकरण युग्म का, अतः समीकरण युग्म का, अतः समीकरण युग्म का अद्वितीय हल है। कैसा हल है? अद्वितीय हल है। अतः समीकरण युग्म का अद्वितीय हल है बच्चों। कौन सा हल है आपका? अद्वितीय हल है। समीकरण युग्म का हल कैसा है आपका? अद्वितीय हल है। समीकरण युग्म का आपका अद्वितीय हल है। और जब समीकरण युग्म का हल आपका अद्वितीय होता है तो उस स्थिति में हम क्या करते हैं? समीकरण युग्म के अद्वितीय हल होता है तो उस कंडीशन में हमको यहाँ पर अब एक्स और वाई का मान निकालना है। मतलब कि अब हम इस सवाल को वज्र गुणन विधि के माध्यम से हल करेंगे। तो इसको आप इतना नोट कर लीजिए कॉपी में, उसके बाद फिर हम इसको वज्र गुणन विधि से हल करेंगे, है ना। अब इसके आगे यहाँ पर हम इसको हल करेंगे वज्र गुणन विधि से। तो चलिए अब इसके आगे हम इसको वज्र गुणन विधि के माध्यम से हल करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे वज्र गुणन विधि से हल करने पर, यहाँ लिखेंगे हम क्या? वज्र गुणन विधि से हल करने पर, हल करने पर, करने पर। अब वज्र गुणन विधि से हम इसको हल करेंगे। वज्र गुणन विधि कैसे करेंगे? यहाँ पर x से लिखा, यहाँ पर बाय लिखा और यहाँ पर संख्या लिखी। तो x के लिए यहाँ पर लिख दिया हमने x, लगा दिए बटा, फिर बराबर, फिर यहाँ पर लिख दिए बाय, लगा दिए बटा, और यहाँ पर लिख दी संख्या हमने एक और लगा दी यहाँ पर आपने बटा। अब x का मान निकाल रहे हैं, x का मान निकालना बहुत आसान है। X का मान निकालने के लिए x वाले को छुपा दो, इसका गुणा इसके साथ माइनस इसका गुणा इसके साथ, आ गया आंसर। तिर्यक गुणा इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो ऋण तीन का मल्टीप्लाई कर देंगे ऋण के पंद्रह से, तो ऋण तीन का मल्टीप्लाई हो जाएगा आपका ऋण का पंद्रह से, और बीच में लगाना है माइनस, माइनस सूत्र का है। फिर उसके बाद इसका गुणा इसके साथ कर दिए, उसके बाद फिर इसका गुणा इसके साथ, जहां पर ऋण सात का गुणा हो जाएगा ऋण के तीन से, ऋण सात का गुणा हो जाएगा यहाँ पर ऋण के तीन से, ये हो गया आपका। अब बाय का मान निकालोगे तो बाय के मान के लिए फिर बाय वाले को छुपा दो, इसमें इसका गुणा इसके साथ करना है पहले, फिर माइनस लगा करके इसका गुणा इसके साथ। यहाँ पर लिखा है ऋण सात का गुणा तीन से कर देंगे, तो यहाँ पर कर दिया हमने ऋण सात का गुणा किससे कर दिए, तीन से, फिर लगा दिए माइनस, इसका गुणा इसके साथ कर दिए, उसके बाद इसका गुणा इसके साथ, जहां पर लिखा है एक्स का गुणांक कुछ नहीं, मतलब यहाँ पर एक है, एक का गुणा कर देंगे ऋण के पंद्रह से, तो यहाँ पर हम एक का गुणा कर देंगे ऋण के पंद्रह से। बाय का मान निकालने के लिए बाय वाले को छुपा देंगे, इसका इससे और इसका इससे।
अब यहाँ पर हम संख्या एक का मान निकाल रहे हैं, तो संख्या एक का मान निकालने के लिए संख्या वाले पद को छुपा देंगे। उसके बाद इसका गुणा इसके साथ और इसका गुणा इसके साथ, एक का गुणा ऋण तीन से और ऋण तीन का गुणा तीन से, तो एक का गुणा ऋण तीन से कर देंगे तो यहाँ पर हो गया एक का मल्टीप्लाई कर दिए ऋण तीन से, फिर माइनस लगा देंगे, इसको छुपा दिए, एक का गुणा ऋण तीन से कर दिए, फिर माइनस लगा करके ऋण तीन का गुणा तीन से कर देंगे। तो यहाँ पर फिर हम ऋण तीन का गुणा किससे कर देंगे, तीन से कर देंगे। इस प्रकार आपको करना है। X का मान निकालने के लिए इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, y का मान निकालने के लिए इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, संख्या का मान निकालने के लिए इसका इसके साथ और इसका इसके साथ, ऐसा गुणा करते हैं, तिर्यक गुणा, है ना। X का हो गया यहाँ पर आपका x, अब इसको हल कर लेंगे, ऋण गुणा ऋण धन और पंद्रह तिया पैंतालीस, ऋण गुणा ऋण धन, फिर धन गुणा ऋण ऋण होता है। चिन्हों का गुणा मैंने आपको पहले भी समझा चुका था कि ऋण गुणा ऋण होता है आपका धन, धन गुणा धन होता है आपका धन, धन गुणा ऋण होता है आपका ऋण, और ऋण गुणा धन होता है यहाँ पर आपका ऋण। ये चिन्हों का ये नियम होता है, तो आपको ये हमेशा याद रखना है। तो ऋण गुणा ऋण हो गया धन, फिर धन में ऋण का गुणा करेंगे तो फिर जाएगा आपका ऋण, और सात हो गया यहाँ पर आपका इक्कीस, बराबर का हो गया बराबर, बाय का हो गया आपका वाई, ऋण का हो गया ऋण, सात तिया इक्कीस, मैं ऋण गुणा ऋण धन, पंद्रह एक कम हो गया यहाँ पर आपका पंद्रह, <clears throat> बराबर एक का हो गया एक, फिर लगा देंगे यहाँ पर हम क्या बटा लगा देंगे। इसके बाद ऋण का हो गया ऋण, तीन एक कम तीन, ऋण गुणा ऋण धन, और तीन तिया हो गया यहाँ पर आपका नौ। इसके बाद x का हो गया यहाँ पर आपका x बटा पाँच में से एक गए चार, चार में से दो गए दो, कितना बचा यहाँ पर आपको चौबीस, बराबर का बराबर, बाय का हो गया वाई बटे इक्कीस में से पंद्रह घटाएंगे तो ग्यारह में से पाँच गए छः, इक्कीस में से पंद्रह गए आपका छः बचेगा, बड़ी संख्या ऋण की चिन्ह जाएगा यहाँ पर आपका ऋण का बराबर, एक का हो गया एक बटे नौ में से तीन गए, यहाँ पर बचा आपका छः। इसके बाद एक बार इसके बराबर इसको ले लेंगे और एक बार इसके बराबर इसको ले लेंगे, तो अब इसको हम आगे हल करेंगे तो देखिए एक्स बटे चौबीस के बराबर ले लेंगे एक बटे छः को, तो देखिए एक्स बटे चौबीस के बराबर ले लेंगे यहाँ पर हम एक बटे छः को, तथा एक्स बटे ऋण छः के बराबर ले लेंगे एक बटे छः को, है ना, एक्स बटे एक्स बटे ऋण छः के बराबर ले लेंगे एक बटे छः को, एक्स का हो गया एक्स बराबर, बराबर किस तरफ चौबीस एक्स के बटे में, पक्षांतर करेंगे तो उस तरफ गुणे में जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा आपको चौबीस बटे छः, तथा एक्स का हो गया एक्स बराबर ऋण छः इस तरफ भाग में है, बराबर किस तरफ ऋण छः एक्स के बटे में है, पक्षांतर करेंगे तो उस तरफ गुणे में चल जाएगा, तो ऋण छः चला गया ऊपर, बटे का हो गया बटे और छः का हो गया छः, एक्स का हो गया एक्स बराबर, काट दो छः कम छः और छः चौ चौबीस, चार, एक्स का मान आ गया यहाँ पर आपका चार, और यही हो गया आपका आंसर। इसको भी काट दो, छः कम छः, तो, तो एक्स, सॉरी यहाँ पर बाय है ना, ये बाय लिखा है यहाँ पर, गलती से एक्स लिखा गया, यहाँ पर बाय है ना, तो वाई तो बराबर बाय का हो गया यहाँ पर आपका वाई बराबर ऋण एक का हो गया आपका ऋण का एक, और यही हो गया यहाँ पर आपका आंसर। एक्स का मान ऋण चार और वाई का मान आ गया यहाँ पर आपका ऋण का एक। तो ये आपका आंसर है बच्चों। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। उम्मीद करता हूँ कि आपको सवाल समझ में आया होगा। कमेंट कीजिए सवाल आपको कैसा लगा। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।